नमस्कार, SNEducation Classes में आपका स्वागत ही देखे दोस्तों, आज हम काफी important fact लेके आए हैं और ये fact ऐसे हैं दोस्तों, जो exam के वक्त पढ़के जाने चाहिए क्योंकि exam जब नज़्दीक होता है, तब हम इतना नहीं पढ़ पा सकते हैं उस वक्त के वर important fact देखे जा सकते हैं या mock test दिया जा सकता है तो उसी कड़ी में हम दोस्तों काफी important fact लेके आए हैं लोगसबा, राज्यसबा और राष्टपती से सम्मंदित काफी important fact होंगे अंत तक बने रहेगा, मज़ा आएगा इस वीडियो को देखने के बाद ठीके, चली शुरुवात करते हैं, पहला बिंदू से प्रधान मंत्री को राष्टपती न्युक्त करता है आपको पता होना चाहिए कि प्रधान मंत्री को न्युक्त कौन करता है तो प्रधान मंत्री को न्युक्त करता हैं दोस्तों राष्टपती अगला देखिए राष्ट पत्ति का जो चुनाव है राष्ट पत्ति का चुनाव एकल संकर्मणी है मत्पदति के आधार पर होता है ठीक है आपको लगे कि ये ऐसा विंदू है जिसे हमें नौट करना चाहिए तो आपनी श्चित रूप से उसे नौट कर लें ठीक है अगला देखिए राज्य सभा का पदेन सभापती उप राष्ट पती होता है राज्य सभा का पदेन सभापती कोन होता है उप राष्ट पती केंद्रिय मंत्री मंडल की अध्यक्सता प्रधान मंत्री करता है केंद्रिय मंत्री मंडल जो होता है दोस्तों उसकी अध्यक्स्ता कोन करता है प्रधान मंत्री करता है प्रधान मंत्री अध्यक्स्ता किसकी कर रहा है दोस्तों केंद्रिय मंत्री मंडल की ठीक है अगला देखी फेक्ट दोस्तों फेक्ट नमबर फाइब संसत के सत्रावशन मे संसत के 17 वशन में राष्ट पती विशेज प्रिस्तितियों में जो आदेश जारी करता है उसे अध्यादेश कहते हैं अध्यादेश कौन जारी कर रहा है दोस्तों यहां पे राष्ट पती जारी कर रहा है अब देखिए अध्यादेश तो जारी कर दिया लेकिन उस अध्यादेश में होता क्या है देखिए अध्यादेश संसत का अधिवेशन प्रारम होने के 6 सपता बाद तक लागू रहेंगे यहां से भी प्रश्ण बन सकता दोस्तों ओप्सन में दो ओप्सन आएंगे 6 सपता भी आएगा 6 महा भी आएगा लेकिन टिक आप किस पर करके आजाएंगे 6 महा पर लेकिन ध्यादेश संसत का अधिवेशन प्रारम होने के 6 सपता बाद तक लागू रहेंगे लेकिन अगर संसत चाहे तो राष्ट पती द्वारा जारी के गए अध्यादेशों को आउदी से पूरू भी समाप्त कर सकती है किसके पास इप आउर है तो संसत के पास इप आउर है ठीके ना अध्यादेश संसत का अधिवेशन प्रारम होने के 6 सपता बाद तक लागू रहेंगे लेकिन संसत चाहे तो उसके द्वारा जारी अध्यादेशों को आउदी से पूरू भी समाप्त कर सकती है द्यान देना मोलिक अधिकारों के संबंद में उच्चतम न्याले और उच्च न्याले दोनों को प्रारंबिक छेत्रा अधिकार प्राप्त हैं प्रस्ण पूछा जाता है कि उच्चतम न्याले और उच्च न्याले दोनों को प्रारंबिक छेत्राधिकार के सम्मंद में प्राप्त हैं तो मोलिक अधिकारों के सम्मंद में ठीक हैं तो NCRT की books का ही यह सारांस है दोस्तों अंत तक बने रहेगा हगला देखें important factor दोस्तों कम से कम 10 वर्स तक कितने कम से कम 10 वर्स तक उच्छ न्याले में वकलात कर चुके भारतिय नागरिक को उच्चतम न्याले में 29 न्युक्त किया जा सकता है कम से कम 10 वर्स तक उच्च न्याले में वकलात कर चुका हो ऐसा भारतिय नागरिक जो हो है उसे क्या क्या बनाया जा सकता है उच्चतम न्याले में 29 न्युक्त बनाया जा सकता है अगला fact देखें दोस्तों यह आया था आपके रीट में जो NCRT की बुक्स क्लास 10 में सीधा सीधा लिखा हुआ है ठीक है ना अनुच्चेद 129 सरोच न्याले को अभिलेक न्याले का स्तान प्रदान करता है सरोच न्याले को अभिलेक न्याले का स्तान कौन प्रदान करता है किस अनुछेद के तहट प्राप्त हैं दोस्तों तो अनुछेद 129 के तहट है अभी लेक नियाले होता क्या है अभी लेक नियाले तो आपने पढ़ लिया अभी लेक नियाले लेकिन होता क्या है वो भी देखे दोस्तों अभी लेक नियाले के दो आसे हैं प्रतम इस नियाले क सब जगह सक्षे between fully कर जाएंगे उच्यतम ने सब जगह सक्षे पेरी कर जाएंगे और इन्हें किसी भी नियालय में प्रस्तूत की जाने पर उनकी प्रमानिकता के द्वारा नियालय आउमानना के लिए किसी प्रकार का दंड दिया जा सकता हैं तो इसका मतलब यह हो गया दोस्तों कि उच्चतम न्याले ने जो फेसला दिया वो सब जगे मान्य होगा ठीके ना तो सरोच न्याले को अभिलेक न्याले का स्तान किस अनुचेत के तहत प्राप्त है तो अनुचेत 129 एक और देखी दोस्त दोस्तों बारते समिधान के अनुचेत 63 में उप राश्टपती के पत की व्यवस्ता की गई है ठीके अच्छे प्रस्न है दोस्तों अंततक बने रहेगा राष्ट पति पत के उमीद्वार के लिए उमीद्वार की आयू कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए अगर कोई राष्ट पति बनना चाहता है तो कम से कम उसके आयू 35 वर्ष होनी चाहिए उससे पहले वो नहीं बन सकता है ठीक है आगरा देखे दोस्तों भारत के राष्टपती का कारेकाल पांच वर्सका होता है राष्टपती का कारेकाल कितने वर्सका होता है दोस्तों पांच वर्सका किन्तु भारते सविधान के अनुचेद 61 के अनुसार राष्टपती द्वारा सविधान का उलंगन किये जाने पर सविधान में दी गई पदती के अनुसार इस पर महाभ्योग लगा कर उसे पद्चुत किया जा सकता है तो राष्टपती पर महाभ्योग लगा कर उसे पद्च से हटाया जा सकता है ऐसा किस अनुचेद में का गया है तो अनुचे 61 में राष्टपती पर महाभ्योग प्रक्रिया का उलेक है राष्ट पती पर महाभियोग लगाया जा सकता है ऐसा किस अनुछेद में कहा गया दोस्तों तो अनुछे 61 में ये कहा गया है अगला देखे इंपोर्टेंट फैक्ट राष्ट पती पर अभियोग लगाने का अधिकार पारत्य संसत के प्रतेक सदन को प्राप्त है राष्ट पती पर अभियोग लगाना है तो उसका अधिकार पारत्य संसत के दोनों सदनों में है और अभियोग चलाने के लिए अभियोग चलाने वाले सदन की समस्त संख्या के एक बटा चार सदिशों के हस्ताकसर होना आउश्यक हैं अभियोग चलाना चाहरें राश्टपती के खिलाब तो अभियोग चलाने वाले सदन की समस्त संक्या के एक बटा चार सदिशों के हस्ताकसर होने आउश्यक हैं तब ही जाकर राश्टपती पर अभियोग चलाया जा सकेगा अगला देखें दोस्तों यदि राश्टपती पर अभियोग का प्रस्ताव दोनों सदनों द्वारा प्रतक प्रतक कुल संक्या के दो बटा तीन सदिश्यों द्वारा स्विक्रित हो जाए तो प्रस्ताव स्विक्रित होने के तिति से राश्टपती पदिचुत समझा जाएग ठीक है ये दोनों important fact है याद रगना एक बटा चार और दो बटा तीन क्या है तो एक बटा चार तो हैं दोस्तों अभियोग चलाने के लिए अभियोग चलाने वाले सदन की समस समख्या के एक बटा चार सदेशों के हस्तक्षर होने आवश्यक है और राष्ट पति को पत्चु सुक्रित होने की तीथी से ठीक है चलिए अगला important factor दोस्तों सविधान की अनुचेत 352 द्यान रखना अनुचेत कौन सा है 352 इसमें ये व्यवस्ता की गई है कि यदी राष्ट पति को यकीन हो जाए कि देश पर युद्ध या भारी आक्रमन या आंत्रिक असांति कायम हो हो जाए तो राष्ट पति अपात काल की घोस्तना कर सकते हैं शेलिवस्त पर युद्ध या भारी आक्रमन या आंत्रिक असांति कायम हो जाए एसा राष्ट पति को लगता है उनको यकीन हो जाता है तो राष्ट पति आपातकाल की गोशना कर सकते हैं ऐसा कहा गया है दोस्तों अनुचे 352 में ठीक है अगला इंपोर्टेंट फेक्ट है दोस्तों अनुचे 356 अभी पड़ा वो था 352 अब देख रहे हैं दोस्तों 356 के अनुसार राष्ट पति को राज्येपाल के प्रतिवेदन पर या किसी प् प्रिस्तित्यां पेदा हो गई हैं कि राज्ये का सासन समिधान के उपबंदों के अनुसार नहीं चला जा सकता हैं तो वह उस राज्ये के लिए संकट काल की गोशना कर सकता हैं संसत की स्विकृति के बिना यह गोशना दो माह से अधिक की अवधि के लिए लागू नहीं र रह सकती ठीक है अनुछे 356 में क्या कहा गया दोस्तों कि राश्ट पति को राज्येपाल की प्रतिवेदन पर या किसी प्रकार से यकीन हो जाए कि एसी प्रिस्तितियां पेदा हो गई हैं कि राज्ये का सासन नहीं चलाए जा सकता हैं तो वह उस राज्ये के लिए संकट काल क कि गोष्णा कर सकता हैं और संसत की स्विक्रिति के बिना यह गोष्णा दो मास से अधिक कियावदी के लिए लागू नहीं रह सकती हैं इंपोर्टेंट चीजी हैं दोस्तों सरवच न्याले भारत का अंतिम अपीले न्याले हैं भारत का अंतिम अपीले न्याले हैं दोस्त अगला फेक्ट देखे दोस्तों दीवानी ठीक है दीवानी में क्या गा गया है इस समवंद में मूल समिधान के अंतरगत यह विवस्ता थी कि उच्च न्याले में उच्च न्याले से सरोच न्याले में केवल ऐसे ही दीवानी विवादों की अपिल की जा सकती है उच्च न्य नियाले से सरोच नियाले में कैवल ऐसे ही दीवानी विवादों की अपिल की जा सकती हैं जिसमें विवाद ग्रस्त रासी 20,000 रुपे से अधिक हो ठीक है 20,000 रुपे से अधिक हो लेकिन 1973 में हुए खीस्वे सविदान संसोधन द्वारा अनुछेद 133 को संसोधन कर उक्त धन रासी की सीमा 20,000 हटाते हुए अब यह निशित किया गया है कि दीवानी विवादों की अपिल सरोच नियाले में की जा सकेगी यह important facts हैं दोस्तों पहले क्या प्रावधान था कि उच नियाले से सरोच नियाले में कैवल ऐसे ही दीवानी विवादों की अपिल की जा सकती थी जिसमें विवादा ग्रस तरासी 20,000 रुपे से अधिक थी ठीक है ये पहले प्रावधान थे लेकिन 1973 में अनुछे 133 को संसोधन किया गया और संसोधन था वो दोस्तों 30 संसोधन द्वारा अनुछे 133 को संसोधन किया गया और इस धनरासी की सीमा 20,000 हटाते हुए ये निशित क्या की दिवानी विवादों की अपील सरोच न्याले में की जासकेगी दिवानी विवादों की अपील कहा की जासकेगी दोस्तों सरोच न्याले में की जा सकती है ठीक है चलिए अगला फेक्ट देखिए फेक्ट नमबर 19 अच्चा फेक्ट है दोस्तों ये भी एकजाम में देखने को मिल सकता है अनुछेद 135 के अनुषार स्रोच न्याले को अधिकार दिया गया है कि सेनिक न्याले को छोड़ कर मैं जो गोर करवा रहा हूं और मैं तोड़ा अच्छे से बता रहा हूं दोस्तों उनको नौट करते रहे ना अनुछेद 135 के अनुषार स्रोच न्याले को अधिकार दिया गया है कि सेनिक न्याले को छोड़ कर भारत के अन्यक किसी न्याले अत्वा न्याई मंडल के विरुद के निर्ने के विरुद स्रोच न्याले में अपिल करने की अनुमती परदान कर दें अनुछेद 135 के अनुसार सरोच न्याले को अधिकार दिया गया है किसे अधिकार दिया गया है सरोच न्याले को अधिकार दिया गया है कि सेनिक न्याले को छोड़ कर वह भारत के अन्य किसी न्याले अत्वा नियाय मंडल के निन्ने के विरुद सरोज नियाले में अपिल करने की अनुमती परदान कर दें नोट करते रहें दोस्तों काफी इंपोर्टेन चीज़े हैं और ये प्रस्न दोस्तों ये भी एक्जाम में छपा था ये भी आपके रीट के एक्जाम में छपा था समिधान के अनुचेध़ 53 के अनुसार संकी करेपली का सकती राष्टपती में नहीत होती हैं आगला फैक्ट देखे दोस्तों काफी इंपोर्टेंट फैक्ट है राश्टपती भारत के अनेक महत्पूर्ण अधिकारियों की नुक्ति करता है आपको चार ओप्सन दे देंगे कि निम्न में से किनकी नुक्ति राश्टपती द्वारा की जाती है और किनकी नहीं की जा सकती है वहाँ प्रश्ण बनाया जा सकता है तो राश्टपती भारत संग के अनेक महत्पूर्ण अधिकार्यों की नुक्ती करता है जैसे प्रधान मंत्री के सला से अन्य मंत्रियों की नुक्ती कौन करता है राश्टपती राज्यों के राज्येपाल, राज्येपालों की नुक्ती भी राश्टपती द्वारा की जाती है ध्यान रखें उच्चतम न्याले और उच्च न्याले के न्यादिस उच्चतम न्याले और उच्च न्याले के न्यादिसों की नुक्ती भी राश्टपती द्वारा की जाती ह दोस्तों ध्यान रखें जो जो मैंने बताया कम से कम उनको तो आप याद रखेंगे अगला फिक्ट देखें राश्ट पती संसत की अधिवेशन बुलाता है और अधिवेशन समापती की गोशना भी करता है संसत की अधिवेशन कौन बुलाता है दोस्तों राष्टपती संसत की अधिवेशन बुलाता है और अधिवेशन समाप्ति की गोशना भी करता है संसत के अधिवेशन बुलाने का अधिकार राष्टपती को है और अधिवेशन स्मापति की गोशना कोन करता है वो भी राष्टपती ही करता है वह परदा मंतरी की सिफारिस पर लोकसभा को उसके निश्चित काल से पूरू भी भंग कर सकता है लोकसभा को समय से पूरू भंग करना हो तो वह भंग कर सकता है कौन? राष्टपती अगर लोकसभा को समय से पूरू भंग करना चाहता है तो कर सकता है लेकिन सर्त हैं दोस्तों परदान मंतरी की सिफारिस पर वो कर सकता है और ये भंक इसके द्वारा किया जाएगा दोस्तों राष्ट पति के द्वारा किया जाएगा आगला फैक्ट देखे संसद भावन देखा होगा संसद भवन को बिल्टिस वास्तुकार एडविन लूटियंस और बरबर्ट हर्बर्ट बेकर द्वारा डिजाइन किया गया था इस प्रतिष्टित इमारत का उद्गाटन 1927 में भारत की ततकालीन गवर्नर जर्नल लॉर्ड इर्विन ने किया था ठीक है यहां से भी प्रस्ट बन सकता है नोट कर लेना अगला फेक्ट देखे दोस्तों राश्ट पती को राज्य सभा में बारा सदेश्यों को मनोनित करने का अधिकार हैं कितने सदेश्यों को मनोनित करने का अधिकार हैं बारा सदेश्यों को मनोनित करने का अधिकार हैं जिनके द्वारा साहित्य, विज्ञान, कला तता अन्य किसी छेत्र में विशेस सेवा की गई हैं और वह लोग सबा में दो आंगल भारते सदेश्यों को मनोनित कर सकता हैं ये स और अनुदान मांगे दन विधेक और अनुदान मांगे लोग सबा में प्रस्तावित नहीं की जा सकती है राष्ट पती की आग्या के बीना राष्ट पती आग्या देगा तभी धन विधेक लोग सबा में प्रस्तावित की आजा सकता है राष्ट पती की आग्या पर ही ठीक है अगला देखे, राष्टपति को नियाएक सक्ति के अंतरगत, दंड प्राप्त वेक्टियों को समाप परदान करने और दंड को कुछ समय के लिए स्वगित करने का अधिकार भी प्राप्त हैं अगर किसी वेक्ति को सजा मिल गई तो उस सजा को माप करना या उस सजा को कुछ समयके लिए स्तगित करने का अधिकार राश्टपति के पास हैं अच्छा प्रस्ण है दोस्तों बहुत यह शानदार प्रस्ण है देखिए अनुचे 360 के अनुचे 360 के अनुसार जब राश्टपति को यह विश्वास हो जाए कि ऐसी प्रिस्तितियां उत्पन हो गई हैं जिन से भारत के वीतिय स्वामित्व की साग को खत्रा हैं तो वे वीति संकट की गोष्णा कर सकता है अनुचे 360 के अनुचे 360 के अनुचे 360 के अनुचार वीत्य संकट की गोष्णा कौन कर सकता है दोस्तों राष्ट पती कर सकता है एसी गोष्णा के लिए भी वही अवधी निर्दारित है जो प्रतम प्रकार की गोष्णा के लिए है ठीक है तो अन अनुचे 75 के अनुचे 75 के अनुसार प्रधान मंत्री की न्युक्ति राष्टपति के द्वारा होगी और अन्यम मंत्री की न्युक्ति राष्टपति के द्वारा होगी और अन्यम मंत्री की न्युक्ति राष्टपति के द्वारा प्रधान मंत्री के प्रामर्स से की जाएगी प्रदार मंत्री की न्यूक्ती कौन करेगा दोस्तों राश्टपती करेगा और अन्ये मंत्री जो है उनकी न्यूक्ती भी राश्टपती करेगा लेकिन प्रदार मंत्री के प्रामर्ज से करेगा ठीक है ये किस में कहा गया है अनुचे 75 में कहा गया है मूल समिधान के अनुचे 74 में ये कहा गया है कि राश्टपती को उसके कारियों के संपादन में सहाइता और प्रामर्स देने के लिए मंत्री परिशद होगी जिसका प्रधान मंत्री होगा अनुचे 74 में ये कहा गया है कि राश्टपती को उसके कारियों के संपादन में सहाइता करने और प्रामर्स देने के लिए एक मंत्री परिशद होगी जिसका प्रधान कौन होगा प्रधान मंत्री होगा ठीक है अनुचे याद रखेंगे इंपोर्टेंट फेक्ट हैं दोस्तों अच्छे से देखते रहें ये अनुचे 74 में ये का गया है कि मंत्री परिशद राश्टपती को उसके कारियों के संपादन में सहाइता और प्रामर्स करेगी ये अभी बताया है अगला देखे सरोच न्याले के न्याइदिसों की निक आत्वा उच्छ न्याले के अन्य न्याइदिसों से परामर्स ले सकता है मुख्य न्याइदिस के समंद में भारत के मुख्य न्याइदिस के समंद में राश्पती सरोच न्याले तता उच्छ न्याले के अन्य न्याइदिसों से परामर्स ले सकता है ठीक है अगला फेक्ट देखे, fact number 33, important fact आगया दोस्तों, अनुचेद 143, सब को याद रहता है 143, अनुचेद 143 के अनुसार, यदि किसी समय राष्ट पति को प्रतित हो की वीधी या तथे का कोई ऐसा प्रस्ण पैदा हुआ है, सरोजनिक महत्व का है, तो वह उस प्रस्ण पर सरोजन्याले का प्रामर्स मांग सकता है, राष्ट पति ये कहा गया है, अनुचेद 143 में ये कहा गया है, कि राश्ट पती किसी मामले पर किसी सारजिन महत्वे के मामले पर वह सरोच न्याले से प्रामर्स मांग सकता है न्याले के प्रामर्स को स्विकार या एस्विकार करना राश्ट पती के विवेक पर निर्भर करेगा प्रामर्स तो मांग लिया किस से सरोच न्याले से प्रामर्स तो मांग लिया लेकिन प्रामर्स को स्विकार करना ए स्विकार करना राष्ट पती के उपर निर्भर करेगा अनुचेद 143 में ये कहा गया है अब ध्यान दें सरकार के प्रमुक तीन अंग होते हैं सरकार के तीन गांग होते हैं व्यवस्था पिका, कार्य पालिका और न्याय पालिका भारत का समेधानिक प्रदान राष्ट पति होता है और भारत का वास्ट्विक प्रदान प्छे तो वास्त्विक प्रधान प्रधान मंत्री होता है भारत का वास्त्विक प्रधान तो कोन होता है प्रधान मंत्री लेकिन समेधानिक प्रधान की बात करें वो होता है राश्टपती भारत का समेधानिक प्रधान कोन होगा राश्पती और भारत का वास्त्विक परदान कोन होता है परदान मंत्री ठीक है पारत का सरोच नियाले कहा है सबको पता होना चीए पारत का सरोच नियाले दिल्ली में स्तित है और संसद किस किस से मिलके बनी होती है तो संसद राश्टपती लोगसभा और राज्य सभा से मिलकर बनता है संसद का निर्मान किस किसे होता है संसद का निर्मान राश्टपती लोगसभा और राज्य सभा से मिलकर होता है एक और फेक्ट हैं दोस्तों लोगसभा की दो बेटकों में लोक सभा की दो बेटकों में छे मासे अधिका अंतर नहीं होना चाहिए दोस्तों ध्यान दें सविधान में संसोधन के लिए दोनों सदनों के दो त्याई बहुमत की आवश्यक्ता होती है अगर समिधान में संसोधन करना है तो दोनों सदनों के दो तिहाई बहुमत की आवशक्ता होगी ठीक है अगला देखे वर्तवान में लोगसबा में 545 सदश्य और राज्यसबा में 245 सदश्य है वर्तवान में लोगसबा में 545 सदश्य है और राज्य सबा में 245 सदेश्य हैं अगला फेक्ट है दोस्तों ध्यान देना अच्छा फेक्ट हैं लोग सबा के अध्यक्स और उपाध्यक्स को हटाने के लिए प्रस्ताव पेस करने के लिए कम से कम 14 दिन पहले सूचना दी जाती हैं लोग सबा के अध्यक्स और उपाध्यक्स को आपको हटाना है तो उसका प्रस्ताव पेस करने के लिए कम से कम 14 दिन पहले सूचना देनी होगी तभी लोग सबा के अध्यक्स और उपाध्यक्स को हटाने के लिए प्रस्ताव पेस किया जा सकेगा अगला फेक्ट देखे दोस्तों फेक्ट नमबर 43 लोग सबात सदेश्य के लिए उसकी आयू 25 वर्स या इससे अधिक हो लोग सबात सदेश्य बनना है तो आपकी आयू 25 वर्स या इससे अधिक होना जरूरी है लोग सभा अध्यक्स के द्वारा लोग सभा की सभी बेटकों के अध्यक्स के द्वारा की जाती है चलिए अगला फेक्ट देखे लोग सभा अध्यक्सी निर्ने करता है कि कोई विधेक धन विधेक है या नहीं कोई विधेक धन विधेक है या नहीं इसका निर्ने कौन करता है दोस्तों लोग सभा अध्यक्स ध्यान दें धन विधेक है या नहीं इसके बारे में निर्ने कौन करेगा लोग सबा द्यक्स करेगा अगला फेक्ट देखे अनुचे 249 नोट कर लेना राज्य सबा उपस्तित और मतदान में भाग लेने वाले सदेशों के दो तिहाई बहुमत से राज्य सुची के किसी विशे को राश्ट्रिय महत्व का विशे गोस्तित कर सकती है अनुचे 249 में कह गया है कि राज्य सबा उपस्तित और मतदान में भाग लेने वाले सदेशों के दो तिहाई बहुमत से राज्य सुची के किसी भी विशे को राश्ट्रिय महत्व का विशे गोस्तित कर सकती है राज्य सुची के किसी भी विशे को राश्ट्रिय महत्व का विशे गोस्तित क कौन सा अनुछे 312 के अनुसार राज्य सभाई अपने दो त्याही बहुमत से प्रस्ताव पास कर नई अखिल भारते सेवाई इस्तापित करने का अधिकार के अंदर सरकार को दे सकती हैं कौन राज्य सभाई और ये कहा गया हैं दोस्तों अनुछे 312 312 में ये चिज़ें कही गई हैं नई अकिल भारते सेवाई इस्तापित करने के बारे में ठीक हैं याद रिखेंगे दोस्तों अच्छे फेक्ट बता रहे हैं अगला फेक्ट देखें राज्य सभाई की सदेश्यता के लिए 30 वर्स य राज्य सभाई की सदेश्यता के लिए 30 वर्स या इसे अधिक की आयू होनी चाहिए ठीक हैं लोग सभाई के लिए 25 वर्स और राज्य सभाई के लिए 30 वर्स अगला देखें राज्य सभा एक स्ताई सदन है जो कभी भंग नहीं होता इसके सदश्यों का कारेकाल छेवर्स होता है राज्य सभा का कारेकाल पूछ ले तो दोस्तों वहाँ पर लिखेंगे राज्य सभा का कोई कारेकाल नहीं होता है क्योंकि राज्य सभा एक सताई सदन होने के नाते इसे भंग नहीं किया जा सकता इसलिए राज्य सभा के सदश्यों का कारेकाल जरूर होता है राज्य सबा के सदेश्यों का कारेकाल 6 वर्स होता है और राज्य सबा के एक तिहाई सदेश्ये प्रती 2 वर्स बाद सेवा निवरित हो जाते हैं फेक्ट नमबर 50 देखे संसद का सबसे प्रमुक कारे राश्ट्री हितों के दरश्टी में रखते हुए कानून का निर्वान करना है संसद का मुख्य कारी यह हैं दोस्तों राश्ट्रिय हित को ध्यान में रखते हुए कानून का निर्मान करना संसद का प्रमुक कारी है फेक्ट नंबर 51 फेक्ट नंबर 51 देखे समिधान के अनुसार संविधान में संसोधन का प्रस्ताव संसद में ही प्रस्तावित क्या जा सकता है किसी राज्य के विधान मंडल में नहीं ठीक है ध्यान दे दोस्तों संसद में ही क्या होगा संविधान संसोधन की प्रक्रिया स्टार्ट होगी राज्य के विधान मंडल में ये प्रक्रिया स्टार्ट नहीं हो सकती है समिधान में संसोधन करना है तो ये कहां से होगा राज्य के विधान मंडल से नहीं होगा संसद में ही प्रस्तावित क्या जा सकता है तो समिधान के अनुसार समिधान में संसोधन का प्रस्ताव संसद में ही प्रस्तावित क्या जा सकता है किसी राज्य के विधान मंडल में नहीं क्या जा सकता है अच्छा फेक्ट है दोस्तों नौट कर लीजिये अनुचे 66 66 अनुचेत कहता है दोस्तों संसत की दोनों सदनों के सदश्ये उप राष्ट पती का निर्वाचन करते हैं नोट कर लेना अनुचे 66 अनुचे 109 भी अच्छा प्रस्ण है अनुचे 109 के अनुसार धन विदेक लोग सभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है राज्य सभा में नहीं आपसे पूछा जा सकता है कि धन विदेक कहां पर प्रस्तावित किया जा सकता है तो धन विदेक केवल और केवल लोग सभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है राज्य सभा में नहीं ये कहा गया है अनुचे 109 के अंत्रगत फेक्ट नमबर 54 देखे दोस्तों ये कहता है लोग सभा से पारित होने के बाद धन विदेख राज्य सभा में बेजा जाता है और राज्य सभा के लिए आउशक है कि उसे धन विदेख की प्राप्तिक की तीति से 14 दिन के अंदर अंदर विदेख लोग सभा को लोटा देगा प्रपस्तावित क्या जा सकते हैं लोग सभा में ही ठीक है अब लोग सभा से वो धन विदेख प्रस्तावित हो गया पारित हो गया उसके बाद धन विदेख लाज्य सभा में जाएगा और राज्य सभा के लिए आउशक है कि उसे धन विदेख की प्राप्तिके 14 दिन के अं करता हैं राज्यसभा उस धन विदेग में संसरोधन के लिए सुझाओ दे सकती है बटुसे सुखार करना न करना लोकसभा के हात में है उसकी मर्जी होगी जो करेगी राज्यसभा के बाद माने न माने लोकसभा के उपर निर्वर करेगा पारतिय समिधान के द्वारा संसदात्मक्स व्यवस्ता की स्तापना की गई हैं यह भी अभी रीट में पूछा गया प्रस्न था दोस्तों इंपोर्टेंट फेक्ट हैं अगला देखें फेक्ट नमबर 56 समिधान के अनुसार संगिय कारिपाली का अर्थात मंत्री मंडल संसद के प्रती उत्तरदाई होता है अगला देखें मंत्री मंडल के वल उसी समय तक अपने पत पर रह सकता है जब तक कि उसे लोग सभा का विश्वास प्रस्ता हो मंत्री मंडल जो है क्याल उसी समय तक अपने पत पर रह सकता है जब तक कि उसे लोग सभा का विश्वास प्रस्ता हो देखे ये काफ़ी important fact है fact number 58 अनुचेत 54 द्यान दे अनुचेत 54 के नुसार लोग सभा के सदस्ये राज्य सभा के सदस्यों तता राज्य विदान सभाओं के सदस्यों के साथ मिलकर राश्टपती को निर्वाचित करते हैं ठीक है इसके trick आप देख सकते हैं हमारे channel पर दी गई है राश्टपती और राजिपाल दोनों के अनुचेत एक ही trick से आप याद कर सकते हैं ठीक है हमारे channel पर जाकर आप देख सकते हैं अगला fact देखिए budget सत्र संसत के कितने सत्र होते हैं उनके बारे में हम चर्चा कर रहे हैं देखे दोस्तों पहला जो सत्र होता है वो budget सत्र होता है budget सत्र वर्स का पहला सत्र होता है वर्स का पहला सत्र कौन सा होता है budget सत्र सामनेत है फरवरी मैक के मद्दे चलता है ये सबसे लंबा और सबसे महत्वपूर्ण सत्र माना जाता है बजट सत्र वर्ष का पहला सत्र होता है और ये सबसे लंबा और सबसे महत्वपूर्ण सत्र माना जाता है बजट सत्र इसी सत्र में बजट प्रस्तावित तथा पारित होता है और सत्र के प्रारम में राष्ट पती का अभी भासन होता है बजट सत्र जब प्रस्तावित होता है तो सत्र के प्रारम में राष्ट पती का अभी भासन होता है ध्यान देना मानसून सत्र का ध्यान रखें मानसून सत्र चलता है दोस्तों चुलाई से अगस्त के मद्य चुलाई और अगस्त के मद्य ये मानसून सत्र चलता है इसके बाद थर्ड नंबर का जो सत्र हैं दोस्तों सरद सत्र पहला बजट सत्र दूसरा मानसून सत्र और तेनसरा है सरद सत्र सरद सत्र चलता है दोस्तों नवंबर दिसंबर के मद्दे होता है और सबसे कम समयावधी का सत्र होता है सरवादिक समयावधी का सत्र कौन सा होता है बजजट सत्र और सबसे कम समयावधी का जो सत्र होता है वो होता है दोस्तों सरद सत्र ठीक है ये तीन चीज़ें आप याद रखेंगे अनुचेद 108 ये भी इंपोर्टेंट आ गया दोस्तों अनुचेद 108 नोट कर लेना अनुचेद 108 के अनुसार राष्ट पती इस दस्ता में दोनों सदनों की सयुक्त बेठक बुला लेगा सयुक्त बेठक बुलाने का प्रवधान अनुचेद 108 में है यानि राष्ट पती दोनों सदनों की सयुक्त बेठक बुला सकता है अनुचेद 108 में ये कहा गया है अनुछेर 108 के नसार राष्टपती इस दसा में दोनों सदनों की सयुक्त बेठक बुला लेगा जिसमें सामान्य भहुमत से फेसला हो जाएगा अब तक मात्र तीन आउसरों पर इस प्रकार की बेठक बुलाए गई है यानि सयुक्त बेठक अनुछेर 108 के तहत राष्टपती बुला सकता है और अब तक तीन आउसरों पर सयुक्त बेठक बुलाए गई है तो सयुक्त बेठक कब कब बुलाए गई है वो भी आपको पता होना चीए देखे दोस्तों दहेज निशेद एक्ट 1961 के समय संसद की जो दोनों सदन हैं उनकी सयुक्त बेठक बुलाए गई थी दूसरा है बैंकिंग सेवा नियोजन संसोधन एक्ट 1978 के तहत भी दोनों सदनों की सयुक्त बेठक बुलाए गई थी और तीसरा है पोटा एक्ट 2002 तो दहेज निशेद एक्ट 1961 बैंकिंग सेवा नियोजन संसोधन एक्ट 1978 और पोटा एक्ट 2002 के समय संसत के दोनों सदनों की संयुक्त बेठक बुलाए गई और संयुक्त बेठक बुलाने का प्रस्ताव है कौन से अनुचेद में हैं अनुचेद 108 में चीज कही गई है कि राश्ट पती संसत के दोनों सदनों की संयुक्त बेठक बुला सकता है ऐसा तीन बार हो चुका है अगला फेक्ट देखे दोस्तों काफी इंपोर्टेंट फेक्टें नौट कर लेना अनुचेद 123 राश्ट पती को अध्यादेश जारी करने की शक्ति देता है अगला फेक्ट देखे प्रत्थम लोगसबा 1952 ठीक है पहले आम चुनाव होने के बाद देश को अपनी पहली लोगसबा मिली प्रत्थम लोगसबा 1952 में बनी थी पहले आम चुनाव संपन होने के बाद देश को पहली लोगसबा मिली थी 1952 में अगला फैक्ट देखिए दोस्तों noted कर लेना अच्छा फैक्ट है यह भी लोकसभा और राज्यसभा में कौरम या गणपूर्टी कितनी होती है तो लोकसभा और राज्यसभा में कौरम या कौरम पूर्टी पूरा करने के लिए कम से कम कुल सदेशों का एक बटा दस सदेशों की जुरूत होती हैं लोग सभा और राज्य सभा को अपनी कौरम पूरी करने के लिए अगला देखे अगला भी important fact दोस्तों अनुछेद 80 में राज्य सभा के सदेशों की अधिक्तम संक्या 250 निर्धारित की गई है अनुछेद 80 में राज्य सभा के सदेशों की अधिक्तम संक्या 250 निर्धारित की गई है एक और अच्छा प्रस्ने दोस्तों छाप लेना लिख लेना नोट कर लेना अनुछे 67 बी उप राष्टपती को हटाने वाला प्रस्ताव राज्य सभा में लाया जा सकता है अनुछे 67 बे में ये कहा गया है ठीक है नोट कर लेना दोस्तों अगला देखिए लोग सभा के बलराम जाखड कौन बलराम जाखड लंबे समय तक से वारत वक्ता थे लोगसभा के सबसे लंबे समय तक सेवारत वक्ता कोंते बल राम जाखड नाम याद रखेंगे बल राम जाखड लोगसभा के प्रतम अध्यक्स थे दोस्तों वासुदेव मावलंकर और लोगसभा का प्रतम सत्र हुआ था दोस्तों 13 मैं 1952 को प्रार्म हुआ था लोगसभा का प्रतम सत्र 13 मैं 1952 को प्रार्म हुआ था लोगसभा का प्रतम सत्र का प्रार्म हुआ था ये इंपोर्टेंट फेक्ट आप कम से कम देख लीजिएगा आपका बहुत ही फाइदा हो सकता है अगला देखे ततकालीन अध्यक्स डॉक्टर निलम संजिव रेड़ी द्वारा राष्टपती चुनाव लड़ने के लिए इस्तिपा देने के फ्लस्रूप आठ अगस्त 1979 को टॉक्टर जी एस डिलन सरु सम्मति से लोकसभा के अत्यक्स निर्वाचित हुए थे याद रखेंगे जी एस डिलन एक दिन की तारंकित प्रश्ण सूची में प्रश्णों की कुल संक्याब 20 होती हैं याद रखेंगे सविधान के अनुचेद 110 के अंतरगत धन विदेख हैं धन विदेख का उलेक इसमें है सविधान के अनुचेद 110 में अगला फेक्ट देखें लोग सबा में सामाने ते बजट सामाने जो बजट होता हैं वो वित मंतरी द्वरा प्रस्तुत किया जाता हैं लोग सबा में अगर सामाने बजट हैं तो वो वित मंतरी द्वरा प्रस्तुत किया जाएगा और अगर रेल बजट हैं तो वो रेल मंतर द्वारा प्रस्तुत किया जाएगा ध्यान दें ठीक है रेल बजट रेल मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाता है और सामन्य बजट जो होता है वो वित मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाता है पहली बार पद संभालने वाले राज्य सभा के उपाद्यक्स कौन थे पहल राजस्थान में लोक सवा की 25 सीटे हैं और राजस्थान में कितने सीटे हैं तो पचीश हैं और एक और प्रशन बनाना चाहे एगजामिनर तो बनाता है कि राजस्तान से कितने सांसद चुन कर जाते हैं तो राजस्तान से 25 और 10 कितना हो गया 35 सांसद चुन कर जाते हैं 25 सांसद लोगसभा से और 10 सांसद राज्यसभा से टोटल हो गए 35 सदे से यानि राजस्तान से 35 सांसद चुन कर जाते हैं लोग सबाई की सरवादिक सीटें उत्र प्रदेश में हैं 80 और उसके बाद नमबर आता है माराष्ट का वहाँ पर है 48 लोग सबाई की सरवादिक सीटें उत्र प्रदेश में हैं 80 और माराष्ट में 48 हैं लोग सबाई में अनुसुची जाती के लिए 84 और अनुसुची जन जा लोग सबा में आरक्षित हैं त्यान रखना अंतिम ख्षणों के ओर चल रहे हैं दोस्तों त्यान दें पांचवी लोग सबा का कारेकाल 6 वर्ष के लिए बढ़ाया गया था और भारत में वर्ष 1921 में अध्यक्स और उपाध्यक्स पद का स्रजन भारत सरकार अधिनियम 1919 मॉन्टेग्यू चंप स्पोर्ड सुधार के प्रावधानों के अंतरगत किया गया था वर्ष 1921 में अध्यक्स और उपाध्यक्स पद का स्रजन भारत सरकार अधिनियम 1919 जिसे मॉन्टेग्यू चंप स्पोर्ड सुधार कहा जाता है कि उसके प्रावधानों के अंतरगत किया सब्सक्राइब गया था और राज्यिसर्वा में सरवाधिक सेटे उत्थर प्रदेश में हैं तर्टी वन हैं और महाराज उसके बाद आता है है 19 से ठिक है तो यह चाहिए दोस्तों और यह इंपॉर्टेंट एक्जाम के समय जब एक्जाम नज्दीक होता है तो यह आपके लिए काफी कारगर हो सकते हैं रामबान सिद्ध हो सकते हैं तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक सेड्स सब्सक्राइब जरू करें ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद झाल